Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप ज्योतिष दिशा शब्द गिरा अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ। Happy Birthday दिनांक 23 जून, 23 जून वालों के लिए आज अगर आपका जन्मदिन है तो पूरा साल आपका कैसा बीतेगा ये हम बताते हैं। तो ग्रहों की स्थिति और कितना स्पेशल दिन आप सबका जन्मदिन, कितनी खुशियां होती हैं। हम बच्चे तो बाप रे बाप गजब का एक्साइटमेंट होता नहीं। जन्मदिन बीतने के 4 दिन बाद ही पूछने लग जाते हैं कि अब अगला बर्थडे कब मनाएंगे, उनको केक काटने का शौक होता है। तो आपका भी बच्चा, आपका बेटा, भाई, भांजा, कज़न ब्रदर, कोई भी जो आपके अपने होंगे, कोई दोस्त यार, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, दिनांक 24 जून को अगर पैदा हुए हैं तो आज आपका एस्ट्रो फ्रेंड इस विषय पर बहुत सारी बातें करेगा। 10 मिनट का कार्यक्रम हर तरह से आपको आनंदातिरेक से भर देता है, आपको हंसाता है, गुदगुदाता है, कहीं डरा भी देता है, है ना। हम तो भैया ऐसे ही हैं। ध्यान देना है यहां पर, बहुत ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है, किन किन बातों को हम आपको बताकर आगाह कर रहे हैं। शिक्षा क्षेत्र में, व्यापार में, प्राइवेट सेक्टर की नौकरी में, सरकारी सेक्टर की नौकरी में, सब चीजें हम बताते हैं आपको। मुख्य रूप से जो आपको सोचना है, जो आपको समझना है, वो दो विशेष है। नंबर एक, विद्यार्थी वर्ग में दोस्ती की वजह से आपकी शिक्षा प्रभावित होने जा रही है, आप बचाइए। दोस्त घूमने के लिए कह दे, दोस्त मूवी देखने के लिए कह दे, दोस्त बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बनाने के लिए कह दे, बोरिंग लाइफ, ये लाइफ वो लाइफ, हुक्का बार, डांस बार, पब बार, कौन कौन सा होता है शहरों में, सब घूमते टहलते हैं। ऐसे बच्चों से मैं एक बात कहता हूं कि इन चीजों का जीवन में लाभ बता दीजिए।
क्या फायदा है इसका, क्या मिल जाएगा? मजा, आप कहते हैं मजा, मजा शब्द को प्रूव करिए ना, ये तो आपका इंडिविजुअल हो गया। मेरे लिए तो ज्योतिष का अध्ययन होता है, ये तो आपका इंडिविजुअल हो गया कि डांस पी, डांस, शराब पी करके और ऑन डांस फ्लोर पे डांस, ये मजा है आपके लिए, इंडिविजुअल हो गया, जो कि गलत है, जो कि राहु और शनि से प्रेरित है, उनसे इंस्पायर्ड है। ये मजा वजा नहीं है। तो मित्रता की वजह से आपकी शिक्षा प्रभावित होगी, हो सकता है फेल हो जाएं आप, या हो सकता है नब्बे परसेंट का सोच करके आप साठ पैंसठ छाछठ परसेंट पे टिक जाएं। आपकी शिक्षा पूरी तरह से प्रभावित हो रही है, बुरी तरह से आपका मन चंचलता की तरफ भागेगा और आप अपनी शिक्षा से विमुख होने लग जाएंगे। आपके माता-पिता के साथ आपके संबंधों में मधुरता नहीं आएगी, कटुता बढ़ती जाएगी और जिसके कारण आपका मन थोड़ा सा चंचल हो जाएगा और आप कहीं अन्यत्र किसी के साथ इन्वॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि कोई प्यार नहीं करता तो कोई तो कर ले। व्यापार, व्यापार की दृष्टि से ये वर्ष आने वाला, अगर आप 23 जून को पैदा हुए हैं तो ये आने वाला वर्ष बहुत अच्छा तो नहीं दिखाई दे रहा है। इसके पीछे का कारण है, देखिए, आपके निर्णय इन्फ्लुएंस्ड रहेंगे, किसी से प्रेरित रहेंगे, प्रभावित रहेंगे, इसलिए व्यापार घाटा दे देगा। पड़ोसी का देख के, दोस्त का देख के, यार का देख के गए। एक और खास बात, वर्तमान स्थिति कहीं से भी सकारात्मक नहीं है, तो बड़े निर्णय से आप बचने की कोशिश करें। विदेश में फैलाव अभी न सोचें, एक बार कुंडली दिखा लीजिएगा और फिर सोचिएगा कि व्यापार को विदेश तक लेके जाना है कि नहीं जाना है। साझे में थोड़ा सा सावधान रहिएगा, साझा आपके लिए घातक है, साझा आपके लिए घातक है, तो उस मामले पर आपको बहुत सावधान रहना है।
सामान्य से कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी व्यापार में घाटा दिला देता है कि आपने ज़्यादा सोच करके कर्ज ले लिया और कर्ज से व्यापार में डाला, वहाँ पर भी घाटा आपको होगा। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी, प्रमोशन आपको हो जाएगा 15 अगस्त से लेकर के सितंबर के बीच में। अप्रेजल में भी आपको पैसा अच्छा मिलेगा और पद प्रतिष्ठा की भी प्राप्ति हो सकती है। स्विचिंग के लिए अगर आप सोच रहे हो तो नवंबर के बाद आप प्लान कर सकते हैं, अगर आप 23 जून को पैदा हुए हैं तो आपके लिए। सरकारी नौकरी लग जाएगी अगर आप प्रयास कर रहे थे 23 जून को पैदा होकर और कर रहे थे तो प्रमोशन हो जाएगा, वो भी किसी मित्र की मदद की वजह से। नवंबर दिसंबर तक आते आते अच्छा लाभ मिलेगा। अगर आप सरकारी नौकरी कर रहे थे तो बॉस के साथ उलझने की बजाय उनकी सुनना पसंद करिएगा, इस वजह से कुछ खतरा दिख रहा है। अगला, दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ में 15 अक्टूबर के बाद, 20 अक्टूबर के बाद कुछ हस्तक्षेपों की वजह से दिक्कत है। अक्टूबर तक तो आप अच्छे से चल लेंगे, चला लेंगे, अक्टूबर के बाद दिक्कत आएगी, तो उससे बचने के लिए अभी हम आपको तैयार कर दे रहे हैं इसी समय पर। बाकी चीजें समझ लीजिए आप। बाहरी लोगों का हस्तक्षेप न बर्दाश्त करिएगा, मैरिड लाइफ संवर जाती है, ससुराल वालों का भी। प्रेमी जीवन, प्रेमी जीवन में किसी प्रकार की विसंगति नहीं आ रही है। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, गहराई आएगी, बीच बीच में खटपट होगा, बहुत क्षणिक होगा, फिर आप लोग एक हो जाएंगे और आगे अच्छे से बढ़ेंगे। चाहें तो आप दाम्पत्य जीवन में अपनी प्रेमी जीवन को कन्वर्ट कर सकते हैं, उसकी शुभता मिल जाएगी। बीमारियों के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम और डायबिटीज़ आपका बढ़ेगा, बाकी सारी चीज़ों पर आपको नियंत्रण मिल जाएगा। दवाइयाँ लगेंगी, खुशी अंदर से रहेगी। तीन धार्मिक पुस्तक किसी धार्मिक स्थान पर दान करना है, बस इतना सा छोटा सा प्रयोग आपके लिए शुभतादायक रहेगा। और पति पत्नी मिलकर तीन नारियल किसी सफाई कर्मचारी को प्रदान करके वहाँ से भी आपको शुभता मिल जाएगी अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है।
बस चलते हैं। वीडियो को जितना हो सके अपने मित्रों मित्रों के पास भेज दीजिएगा, जिनका जिनका आज 23 जून को बर्थडे है। मिलने उलने के लिए जो नंबर चल रहे हैं बात कर लीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।